Hello everyone, this is Sunil Jangra, your physics educator. Welcome to the channel. तो कैसे आप सब, I hope सभी अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ बोर्ड वालों के लिए Backlog strategy. बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कमेंट करके बता रहे हैं कि सर हमारे जो पिछले चैप्टर हैं वो रहते हैं, ठीक है, तो वो कैसे कवर किया जाए। बेटा हर एक सब्जेक्ट की बात करी जाएगी, मतलब कॉमन एक रास्ता मैं तुम्हें बता दूंगा कि इस तरीके से तुम Backlog कवर कर सकते हो, चाहे आप फिजिक्स पढ़ रहे हो, चाहे आप केमिस्ट्री, मैथ, बायो, किसी में भी आप लोगों का Backlog चल रहा है, मतलब आपके पिछले जो चैप्टर हैं वो किस तरीके से आप पूरे कर सकते हैं जिन्होंने नहीं किए, ठीक है। तो एक डिमांडिंग वीडियो है, ठीक है। मैं इस वीडियो को वैसे तो बनाना नहीं चाह रहा था, लेकिन बहुत सारे कमेंट आए, बहुत सारे मैसेज आए इंस्टा पे, तो इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ रहा है आप लोगों के लिए, ठीक है। और ये वीडियो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रहेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा उन सभी बच्चों के लिए जिनका Backlog है, क्योंकि हम इसमें डिस्कस करेंगे कि जो Backlog है वो कैसे कवर होगा और एक बहुत बढ़िया तरीका मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को सिर्फ एक ही बात बोलूँगा कि बेटा जी जो टेलीग्राम चैनल है sunil jangra sir के नाम से, इसको फटाफट से ज्वाइन कर लो, ठीक है। जो बच्चे नए हैं मैं उनको बता दूं कि इस चैनल पे आप लोगों को फिजिक्स का कंटेंट दिया जाता है। किस चीज़ का कंटेंट दिया जाता है बेटा जी? फिजिक्स का कंटेंट दिया जाता है, ठीक है। और इस चैनल पर चैप्टर नंबर फर्स्ट से लेके चैप्टर नंबर फोर्टीन तक पूरे का पूरा कंटेंट अवेलेबल है और विद हैंड रिटन नोट्स है बेटा जी, with hand written notes. Even मैंने आप लोगों को एटी ट्वेंटी रूल के according most important topics, derivation, formula cheat sheet, checklist, ये सब दिया हुआ है। और वो कहाँ पर है? वो इस टेलीग्राम चैनल पे है। एंड साथ में मैं फ्री लाइव क्लास लेता हूँ बेटा जी, फ्री लाइव क्लास लेता हूँ, तो इस फ्री लाइव क्लास का जो लिंक होता है वो भी इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलता है। मैं हर एक वीडियो में ये बोलता हूँ कि इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। अगर आप फिजिक्स पढ़ रहे हो, क्लास इलेवन ट्वेल्थ नीट जेई किसी भी फिजिक्स की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट से इसको जरूर से ज्वाइन करो। अभी वीडियो को रोको, इसको पहले ज्वाइन करो, फिर वीडियो को आगे बढ़ाओ, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं how to cover backlog, ठीक है। देखो कई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अभी सिलेबस स्टार्ट किया है, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने सिलेबस पहले शुरू कर लिया लेकिन उनका पिछला कुछ सिलेबस पड़ा हुआ है, ठीक है। बेटा चाहे आप फिजिक्स की बात करो, चाहे आप केमिस्ट्री की बात करो, चाहे आप मैथ की बात करो, चाहे आप बायो की बात करो, इंग्लिश की बात करो, किसी भी सब्जेक्ट की बात करो, साइंस स्ट्रीम से हो, कॉमर्स स्ट्रीम से हो, आपका ह्यूमैनिटी से हो, मतलब आर्ट्स वाले बच्चे हो, तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, पूरा आप लोग देख सकते हैं। देखो सबसे पहले Backlog कवर करने के लिए हमें सबसे पहले चेक क्या करना है। सबसे पहले तो आप लोग चेक करो कि जो आप लोगों का Backlog रहता है, ठीक है, उन चैप्टर के नंबर लिख लो भाई। नंबर ऑफ चैप्टर काउंट करो, नंबर ऑफ चैप्टर आप लोग लिख लो, ठीक है। मान लो चलो कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट हम मान लेते हैं, कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट, जैसे Physics में पढ़ाता हूँ तो Physics मान लेते हैं। मान लो कुछ बच्चों का छः चैप्टर जो है ना, एक से छः वो रहता है, एक से छः जो है वो चैप्टर उन्होंने करने हैं, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों को नंबर ऑफ चैप्टर लिख लेने लिख लेने हैं, चाहे वो Physics के हों, केमिस्ट्री के हो, मैथ के हो, किसी के हो, चाहे वो आपके सभी सब्जेक्ट्स के हों, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है बेटा, देखो जैसे आप लोगों को पता है कि आप लोगों के पास अभी नवंबर कल से शुरू हो रहा है, दिसंबर और जैन जनवरी, ठीक है। तो ये तीन महीने ही हैं और इन तीन महीनों में भी आप लोगों को कितने दिन मिलेंगे, मैंने बताया था सत्तर के करीब दिन तुम्हें मिलने वाले हैं। तो इन तीन महीनों में ही आप लोगों को अपना पूरा syllabus, previous year question, revision सब कुछ करना होता है, है ना, क्योंकि यही टाइम है यार, उसके बाद तो फिर एग्जाम ही होंगे और फिर फ़ायदा क्या ही है करने का, है ना। चलो तो अब क्या करना है बेटा आप लोगों को, अभी क्या करना है आप लोगों को कि सबसे पहले आपने नंबर ऑफ चैप्टर काउंट की। अब आप लोग ना ये महीने देखो और इन महीनों में आप लोगों को करना क्या है। मैं आप लोगों को बोलूँगा कि एक वीक होता है ना, एक वीक, उस एक वीक में आप लोगों के पास सात दिन हैं। कितने दिन है बेटा जी? सात दिन है। तो मैं तुम्हें बोलूँगा कि जो चीज़ तुम अभी पढ़ रहे हो अपने हर एक सब्जेक्ट की, वो पढ़ते रहो। कितने दिन? Monday to Friday. कितने दिन पढ़ो बेटा जी? मंडे टू फ्राइडे जो है आप अपना रेगुलर वर्क करें, ठीक है। क्या करें? अपना रेगुलर वर्क करें, जो आपका सिलेबस चल रहा है वो करते रहें, ठीक है। समझ में आई? मतलब किसी का चाहे ना क्लास इलेवेंथ Backlog में हो, वो भी कवर कर पाएगा आसानी से। देखो सबसे पहले नंबर ऑफ चैप्टर काउंट कर लिए, भाई कितना सिलेबस है Backlog में वो तो पता होना चाहिए। फिर आप लोगों को महीने पता है कि तीन महीने, इन तीन महीनों में सब कुछ करना है। लेकिन आपको पता है कि एक हफ्ते में आपके पास सात दिन है और उन सात दिन में से आप मंडे टू फ्राइडे मतलब पाँच दिन, फाइव डे आप लोग क्या कर रहे हो, अपना रेगुलर वर्क कर रहे हो। क्या कर रहे हो? रेगुलर वर्क कर रहे हो बेटा, ठीक है। अब बचे आप लोगों के पास दो दिन, दो दिन, तो उन दो दिनों में आप लोगों को क्या करना, अपना Backlog कवर करना है। क्या करना है? Backlog कवर करना है, ठीक है। सर क्या दो दिन पढ़ के Backlog कवर हो जाएगा? बिल्कुल बेटा जी, आराम से हो जाएगा, मैं बताऊंगा तुम्हें कैसे होगा। सुनो, अब जैसे आप लोगों को पता लग रहा है कि, एक मिनट रुकिएगा, कि आप लोग सिर्फ एक वीक में कितने दिन पढ़ रहे हो Backlog के लिए। Backlog के मैं बात कर रहा हूँ कि Backlog के लिए आप कितने दिन पढ़ रहे हो? दो दिन पढ़ रहे हो बेटा जी, ठीक है। कितने दिन पढ़ रहे हो बेटा जी? दो दिन पढ़ रहे हो, ठीक है। अब कई बच्चे होंगे वो बोलेंगे सर हम तीन दिन भी पढ़ पाएंगे। हाँ, अगर उनका सिलेबस थोड़ा ज़्यादा है तो वो क्या करो, चार दिन अपना रेगुलर पढ़ो और तीन दिन अपना Backlog पढ़ो, वो ऐसा भी कर सकता है, ठीक है। तो भाई एक वीक में आप दो दिन कवर कर रहे हो, मतलब दो दिन पढ़ रहे हो अपना Backlog, ओके। तो एक मंथ में आप लोगों के कितने वीक हैं एवरेज अगर निकालें तो फोर वीक बनेंगे। कितने बनेंगे? फोर वीक। और एक वीक में आप पढ़ रहे हो दो दिन, मतलब एक महीने में आप आठ दिन पढ़ोगे, एक महीने में आप आठ दिन अपने Backlog को दोगे, ठीक है।
कि भाई जो आपका पिछला सिलेबस रहता है उसको कवर करोगे। और कितने महीने हैं, जनवरी तक तीन महीने बनेंगे, मतलब आप लोगों के पास टोटल बनेंगे कितने दिन, आप लोगों के पास टोटल बनेंगे गुना तीन करोगे तो चौबीस दिन बन रहे हैं बेटा जी। कितने दिन बन रहे हैं, चौबीस, ठीक है, ओके। अब सबसे पहले जो मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में बात बोली थी कि नंबर ऑफ चैप्टर्स को निकाल लो कितने हैं। मान लो आप लोगों के नंबर ऑफ चैप्टर सोलह बचे हुए हैं, चार किसी चैप्टर किसी किसी सब्जेक्ट के, तीन किसी सब्जेक्ट के, दो किसी सब्जेक्ट के, ऐसे, ठीक है। कई कलाकार होंगे वो बोल देंगे सर मैंने तो अभी स्टार्ट किया और पिछला सारा बचा हुआ है, भाई उनके लिए भी अलग से स्ट्रेटेजी बनी है, वो उन उन चीज़ों को देखो जाकर, ठीक है। तो भाई चौबीस दिन है ना जो, उन चौबीस दिन को आप नंबर ऑफ चैप्टर से डिवाइड कर लो, नंबर ऑफ चैप्टर से डिवाइड कर लो, ठीक है। आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास पर डे पर चैप्टर आ जाएंगे कि पर डे आप लोगों को कितना कंटेंट कंज्यूम करना होगा या कितना कंटेंट कवर करना होगा वो आ जाएगा। ये एक सबसे बढ़िया तरीका है। एंड इस Backlog की स्ट्रेटजी को बताने के लिए बेटा जी मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनल की वीडियोस देखी हैं, यूट्यूब की हेल्प ली है, मैं साफ बोल रहा हूँ, ठीक है। और इवन गूगल पे भी जाके देखा है। तो ये सबसे बढ़िया स्कीम है, ये सबसे बढ़िया स्कीम है, ठीक है। मतलब क्या करना है भाई, आप लोग डिवाइड कर लो कि आप रेगुलर जो चीज़ है वो कितने दिन पढ़ रहे हो और जो Backlog है उसको हफ्ते में कितने दिन दे रहे हो। फिर आप लोग क्या करो, सुनो ध्यान से देखो ना, एक वीक में हम दो दिन पढ़ रहे हैं, एक महीने में चार वीक होंगे एवरेज वीक, ठीक है। तो एक महीने में हम कितने दिन पढ़ रहे हैं, आठ दिन पढ़ रहे हैं Backlog के लिए। और तीन महीने हैं तो इसका मतलब चौबीस दिन, चौबीस दिन लगा लो, एक आधा दिन अगर एक्स्ट्रा भी हो गया तो आप लोगों के पास पच्चीस छब्बीस दिन हैं आप लोगों के Backlog कवर करने के लिए, ठीक है। ये तो हो गया टाइम कि आप कैसे मैनेज कर पाओगे अपने Backlog को। अब बात हुई कि इनको कवर कैसे करें, इनको कवर कैसे करें। तो बेटा सबसे बढ़िया तरीका है, जब भी आप लोग Backlog को कवर करते हो तो अभी मैं सबसे फास्टेस्ट जो तरीका होता है उसकी बात करूंगा। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना बेटा जी, वीडियो देखो। अगर आप खुद से जा रहे हो Backlog कवर करने, मोस्टली यही होता है कि बच्चे खुद से ही Backlog कवर करते हैं, ठीक है। आप देखो वीडियो। अब जैसे मैं फिजिक्स की बात करूं तो फिजिक्स के बेटा जी वन शॉट मैंने इस चैनल पे दिया हूं आप लोगों को, वन शॉट दिए हुए हैं आप लोगों को। तो उन वन शॉट को आप देखो, पूरे के पूरे डिटेल्ड वन शॉट है। स्पीड थोड़ी सी हाई कर लेना और दो बार तो देख ही लेना बेटा जी। कितनी बार देख लेना, टू टाइम्स देख लेना, क्योंकि स्पीड ज़्यादा मैं तभी करने को बोल रहा हूँ कि मैं थोड़ा सा स्लो पढ़ा रहा हूँ तुम्हें, और तुम थोड़ी सी स्पीड हाई करोगे तो उसको कम टाइम में आप देख पाओगे और ज़्यादा बार देख पाओगे, मतलब दो बार देख लेना, ठीक है। तो वीडियो आपने देखी, उससे आपने ये चैप्टर देख लिया। अब आप लोगों को क्या करना है, ये हर एक सब्जेक्ट में आप एप्लीकेबल करवा सकते हो, मतलब हो सकता है ये। उसके बाद मैंने आप लोगों को नोट्स दिए हैं बेटा जी, तो उन नोट्स को क्या करवाना है, प्रिंट करवाना है, ठीक है। और जब आप वीडियो देख लो तो उन, उन नोट्स से क्या करना है, रिवीजन करना है। उन नोट्स से क्या करना है, रिवीजन करना है बेटा जी। और रिवीजन करते हुए मैं आप लोगों को एक चीज़ बोलूँगा, हो सके तो शॉर्ट नोट्स बना लेना, हो सके तो शॉर्ट नोट्स बना लेना। कैसे बनाने हैं वो शॉर्ट नोट्स बेटा, या तो इन नोट्स के अंदर ही बना लेना, या तो आप इन नोट्स के अंदर ही बना लेना। कैसे बना सकते हो, मतलब अंडरलाइन करके, अंडरलाइन करके, ठीक है। कोई चीज़ इंपॉर्टेंट लग रही है तो वहीं पे ही लिख दो, नोट्स पे ही लिख दो। कोई हाईलाइटर है तुम्हारे पास तो हाईलाइटर से मार्क कर दो। पूरे चैप्टर एक से एक से फोर्टीन मतलब चौदह चैप्टर तक के बेटा जी नोट्स दिए हुए हैं, पूरे वन शॉट दिए हुए हैं। और हो सके तो ना मैं एक वीडियो बताता हूँ, मैंने तुम्हारे लिए एक वीडियो बनाया हुआ चौबीस घंटे का, ठीक है, उसमें सैंतीस मिनट और चौवालीस सेकंड है। मैंने टाइम स्टैम्प डाला हुआ है और उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उस वीडियो से भी आप कवर कर पाओगे। और ऐसे ही आप हर एक सब्जेक्ट के लिए जा सकते हैं, जैसे केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री के लिए वन शॉट बहुत सारे मिलेंगे, बहुत बढ़िया बढ़िया टीचर हैं यूट्यूब पे, आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहे हैं। ऐसे ही बायो के, मैथ के, सब के लिए, ठीक है। तो भाई इस तरीके से आप कर सकते हो अपना Backlog कवर। सर हम वीडियो के थ्रू अपना कॉन्सेप्ट पढ़ लेंगे, रिवीजन के थ्रू अपना कॉन्सेप्ट पढ़ लेंगे। अब बारी आई कि हम अपना जो प्रैक्टिस है वो कैसे करें। तो प्रैक्टिस करो बेटा जी, Backlog का जो आपका सिलेबस है ना उसके ऊपर प्रैक्टिस करो सिर्फ आप एट्टी ट्वेंटी रूल की। एट्टी ट्वेंटी रूल का मतलब है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस करना है। अच्छा, फिजिक्स के लिए सारी चीज़ें अवेलेबल हैं इस चैनल पे, फिजिक्स के लिए सारी चीज़ें अवेलेबल है इस चैनल पे, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेरिवेशन भी अवेलेबल है। तो इन सब के ऊपर सबसे ज़्यादा आप लोगों को क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है बेटा जी। क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। और क्वेश्चन की प्रैक्टिस बच्चे पूछते हैं कि कहाँ से करें, तो भाई प्रीवियस ईयर बुक होती है P Y Q, chapter wise ले लेना कोई भी, ठीक है, उससे आप लोग कर सकते हैं बेटा जी, उससे आप लोग कर सकते हैं। और एटलीस्ट फाइव ईयर के कर लेना। एंड इवन मैं भी आप लोगों को इस चैनल पे अब करवाने वाला हूँ, बहुत जल्द आप लोगों को वीडियो मिलेगी, बट वो वीडियोस अनलिस्टेड होंगी, मतलब सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे लिंक जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे जितने बच्चे होंगे वो ही उस वीडियो को देख पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कि टेलीग्राम चैनल को फटाफट से ज्वाइन कर लो। ओके, एट्टी ट्वेंटी रूल में इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों को दिए हुए हैं, क्वेश्चंस दिए हुए हैं, डेरिवेशन दिए हुए हैं, पीवाईक्यू चैप्टर वाइज भी बताए हुए हैं बेटा जी, सारे के सारे आप लोगों को करना है। इवन मैंने फ्री लाइव क्लासेस में भी पीवाईक्यू तुम लोगों को करवा दिए हैं, ठीक है। उन सब का लिंक भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, ठीक है। तो उस टेलीग्राम चैनल से आप लोग पीवाईक्यू भी देख सकते हैं। और इवन खुद मैं भी इस चैनल पे भी आप लोगों को यूट्यूब, यूट्यूब वीडियोस देने वाला हूँ, बट वो अनलिस्टेड होंगी। अनलिस्टेड मतलब जो बच्चे टेलीग्राम पे होंगे उन्हीं के पास वो लिंक जाएगा और वही उस लिंक के थ्रू उन वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है। तो ये एक तरीका है आप लोगों की Backlog कवर करने का। ओके, एंड साथ में बेटा जी मैंने आप लोगों को ना एक चेकलिस्ट भी दी हुई है, ठीक है, एक चेकलिस्ट भी दी हुई है फिजिक्स की, और बाकी सब्जेक्ट की भी मैं दे दूंगा, थोड़ा सा टाइम नहीं लग रहा बट दे दूंगा, ठीक है। तो चेकलिस्ट को सबसे पहले तो प्रिंट करा लो भाई, क्योंकि उस चेकलिस्ट में ना सब कुछ मैंने लिखा हुआ है कि आपने कोई चैप्टर अगर उठाया है तो उसकी आपने थ्योरी कर ली है कि नहीं, उसका एनसीईआरटी पढ़ लिया कि नहीं, उसके एनसीईआरटी क्वेश्चन कर लिया कि नहीं, इंपॉर्टेंट कर लिया कि नहीं, डेरिवेशन कर लिया कि नहीं, न्यूमेरिकल कर लिया कि नहीं, सब कुछ उसके अंदर मेंशन है। तो इसको जरूर से रखना अपने पास, ठीक है। अपना जो मेन फिजिक्स का आपका रजिस्टर है उस पर लगा लेना और टिक मार्क करते रहना, ठीक है। चलिए, तो ये एक बढ़िया वाली स्ट्रेटजी थी आप लोगों के लिए। अभी के लिए बस मैं यही बोलूँगा कि टेलीग्राम चैनल को फटाफट से ज्वाइन कर लो, ठीक है। और वो है sunil jangra sir के नाम से। किस नाम से बेटा जी? sunil jangra sir के नाम से है टेलीग्राम चैनल। तो इस टेलीग्राम चैनल को फटाफट से ज्वाइन कर लो, क्योंकि जितने भी मेरे नोट्स हैं, जितनी भी मेरी फ्री लाइव क्लासेस हैं, यूट्यूब के लिंक्स जो होते हैं, जो यूट्यूब कई बार नहीं भेजता, वो सभी आप लोगों को यहाँ पे मिलते हैं, सबसे पहले मिलते हैं, ठीक है। चलिए, तो I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा, और अच्छा लगा तो बेटा अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। एक बेस्ट वे मैंने तुम्हें बता दिया है, ठीक है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से भी डिवीजन कर सकते हैं कि तीन दिन करना चाहते हो, तीन और चार का कॉम्बिनेशन करना चाहते हो, वो भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। और चलिए, I hope कि ये स्ट्रेटजी आप लोगों को अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो बेटा अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना, और हो सके हो सके तो हर एक बच्चा अपने कम से कम पाँच बच्चों को, मतलब अपने बच्चों को नहीं, अपने जो स्टूडेंट्स हैं, जो फ्रेंड हैं, उनको शेयर जरूर करे। क्योंकि कॉमन सी बात है कि यार जो चैनल पे कंटेंट है ना, वो एक प्रीमियम कंटेंट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट चैनल की रीच उतनी नहीं हो पा रही है क्योंकि तुम लोग शेयर कम कर रहे हो। तो इसलिए हर एक बच्चा अपने न्यू पांच फ्रेंड को शेयर करेगा, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ इस वीडियो सेशन को करते हैं समाप्त एंड मिलते हैं जल्दी से हमारे नए सेशन में। I hope ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करेगा। सो बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।